हेलो क्लास वेरे वेलकम ओल आफ यू मैं उज्वल सर्थ आप सबका स्वागत करता हूं मेरे आज के क्लास में और हम लोग आज कुछ नए टॉपिक को देखेंगे कुछ नए उस्साह के साथ ठीक है चलिए उस्साह तो बनी रहनी चाहिए भाई साथ उस्साह खतम हो गई तो क कखतम हो जाएगा ठीक है जलिए प्रकास तरहणो काम लोग वैतिकरण देखेंगे सबसे पहले है जब दो प्रकास की तरंगे तरंगे या उससे अधीक तरंगे जब किसी माध्यम में एक साथ गुजरती है तब प्रकास की तरंगे वयतिकरन करती है प्रकास की तरंगे क्या करती है वयतिकरन करती है जो बात में पता है एक साथ चलेंगी तो वयतिकरन करेंगे जब दो प्रकास की तरंगे उससे अधीक तरंगे समान आवरिती के हो ठीक है एवं जब किसी माध्यम में एक साथ गुजरती है तब प्रकास की तरंगे वयतिकरन करती है ठीक है समान आवरिती के होने चाहिए अबरिती कैसे होने चीए शमान आवरिती दूश्मान होने चाहिए तब ही यह करेंगे है कि ओके शिर्द आवान लोग आते हैं बच्छू यंग्स के प्रयोग पर एक के प्रयोग पर यह मुस्में क्या किया पर लोग किया एक प्रकास के शुरूत एस से एक प्रकास के शुरूत एस से नियत आवरी थी कि किसी ठीक है किसी पर दे चिद्र से एक प्रकास के शुरूत एस से नियत आवरी थी किसी पर दे पर दो चिद्र से तिक है गुजारी जाती है गुजारी ऐसा से प्रकास, नियत आवरिती के प्रकास किसी पढ़वे पर दो चिदर से गुजारी जाती है तब वह प्रस्पर वैती करन कर अन्या शामने प्रदे पर ठीक है सामने प्रदे पर क्या बच्चो प्रदे पर चमकीले एवं ठीक है काली पट्टियों का निर्मान करते हैं ठीक है इन पट्टियों को इन पट्टियों को इन पट्टियों को क्रमसर बी एवं डी से व्यक्त किये जाते हैं किये जाते हैं था है शोतियों कहानिया है कुछ थीोरिय यह आपको पता है सुरवात में कुछानिया पुछ थीओरिया नहीं जाती है बच्चो देखिए कोई एक अब देखिए क्या था बच्चो समझेगा मैं कुछ आपको समझाता हूं क्या अगर मान लीजिये यहां पर क्या है नहीं हो एक बल्व है एक मान लीजिये बच्चो क्या है एक बल्व है प्रिके यह स सक्कु elegant इस तुम हुआ। मेरो घाळे कि निकालते हैं निकाल दियां हमँ एस तुम स्कष्ट लाता मेरा इस प्रकार प्रकास निकालते हैं तो भच्छों अगर इस तरह से यह बल्व है हमाई पस दो सुरूद है ठीक है हमने क्या किया दो बल्व प्रकास के प्रकास के सुरूद रूप में लिया ठीक है ले लिया नि प्रकास के सुरूद निश्चित कला संबन्ध के तरंगे उत्सरजित कर सकती है यह तो तरंग होंगे और यह तरंग होंगे क्या यह तरंगे निश्चित आवरीती के होंगे बोलिए क्या इन दोनों की जो कलांतर इन दोनों की तरंगों की क्या ये होंगे ये बात मैं नोट करके बता रहा हूं ठीक है नोट करके बता रहा हूं बताइए करेंगे तो देखें कि बच्चो ये प्रकास ये जो दूब बल्व हैं किसी भी बल्व से प्रकास कैसे निकलती है कैसे निकलती है बच्चो परमानों ले जाते हैं इनमें क्या होती है कुछ परमानूं परयोग किये जाते हैं उन परमानूं पर क्या होते हैं कि बच्चो उर्जाएं आप्टित की जाती है उस उर्जा को उस परमानूं की एलेक्ट्रोंस गरहन करके ठीक है वो क्या करते हैं उच उर्जा आस्तर में चले जाते हैं फिर उस उर्जा अस्तर में लगभग दस के घात मैनस आठ सकेंड तक रहते हैं, सुन्स लिजे कितनी कम समय अंतराल के लिए रहता है, दस के घात मैनस आठ सकेंड तक रहता है, मतलब बहुत अल्प समय अंतराल के लिए रहता है, और फिर से उर्जा उसरजित करके अपने प्रकास निकलती वी उसरजित वी नजर आती है, समझ गया बल्वों से प्रकास उस सरीच भोती ही नज़र आती है कैसे आई समझ में आई कैसे आई किसी परमानु को बल्व के बल्व के तंतु के रूप में लेने पर बल्व के इंधन के रूप में लेने पर उसके कि इसके परमानु को आतरिक्त उर्जा मिलने पर अतृ रिक्त उर्जा मिलने पर कि ऊच्छ उर्जा अस्तर में अब चले जाते हैं चले जाते हैं, ठीक है, उसके पस्चात, उसके पस्चात, दस एगात मैनस आठ सकेंड तक वहां रहने के बाद, ठीक है, उच उड़ जाके, उच उड़ जाके, ठीक है, प्रकास उच सजित, मतलब करें तो विकिरन उच सरजित कर, प्रकास उच सरजृत कर, ठीक है, कर, निम्न उठीक है, प्रकार से प्रकास उपनोधी बलगु से, ठीक है, तो बच्चों, क्या, मान लिजे कि इस बल्व के जो परमानू थे उनके कोई ऐलेक्टरोंस उर्जा अगरहन करके मान लिजे इसमें चले गए क्या यह जिस समय यह नीचे आएंगे ठीक है प्रकास की तरंगे उसर जित कर क्या जरूरी है कि इस बल्व के कोई elephants उसी समय उर्जा घरН कर यहां जाएगा और उर्जा उसस्राजित कर यहां आएगा चैनल कंट्र अपने कच्छामें आए हैं क्या ज़्री है कि इसété इस बल्ब के अलक्ट्रोंस भी उद्जा उस सरिदकर नीचे वाले उद्जा है ना नीचा वाले अस्तर में आए होगी जवरी तो नहीं है अगर नहीं है तो ये दो अलग अलग प्रकास की बल्ब जो है वह उसके जो कलाँ है उसके अंतरद नुश्चित नहीं रहेंगे समाई के साथ, समझ गये इसलिए बच्चों दो प्रकास के बल्ब कला और शम्बध शरोत होते हैं, समझ गये और पिछले कलास में लोग बड़ चुक पढ़ चुके हैं, कि प्रकास के व्यतिकरन की घटना देखने के लिए हमें क्या करना पड़ता है हमें दो कला संबंध स्रोत लेना पड़ता है तो ये दो बल्व जो है दो अलग अलग स्रोत जो है बच्चों दो प्रकास के बल्व कला संबंध स्रोत होते हैं या फिर दो अलग अलग स्रोत कैसे होते हैं कला असंबंध स्रोत होते हैं ठीक है दो अल एक दूसरे के बीच में कोई रिष्टे नहीं है तो इसलिए जो हमारे यंग थे कौनसे बाई साथ टॉमस यंग ने थाड़ा सो एक इस्वी में इस्वी में ठीक है एक थाड़ा सो एक इस्वी में ओके दूइ जिरी का प्रियोग कर वैतिकरन की घाटना उत्पन किये कितने स्वी में अठाड़ा सो एक इस्वी में उन्होंने क्या किया बचो बड़ा चैलेंज वाला काम था वैतिकरन की घाटना है ना समानने से जीवन में घढोई कि मानसे जीवन में आपको जंनरल लाइफ निक्यों कि वेतिकरण की घटना है वोह कभी कभी सकती है जब दो प्रकास के सद्थ क्या हों कलाश कंबंदि सद्थ दो अलंग-अललग बलब्र की शुरोत किला संबंध शुरोत नहीं हो सकती क्योंकि क्यूंकि ये दोनों कुझ सरजित करेंगीक्स संबंध यह इसनलिए यह बड़ेक इसका सम्बंध नहीं है इसका तरल सकता है तील संढर बाद सब्सक्राइब कोई कला का संबंद नहीं है इसलिए यहां दो कला संबंद शुरूत नहीं होंगे ठीक है, क्या क्या होने, उन्होंने बच्चो एक प्रकास के सुरूत S से नियत आपरिती के प्रकास किसी पड़दे पर दो चुदिल से गुजारे गए, तब वह प्रसपर वेतिकरन अन कर अन सामने पड़दे पर चमकीला आए वों काले पटियों का निर्मान करते हैं, और इन यह पटियां ठीक है, फ्रिंजे कहलाती है, क्या कहलाती है, ठीक है, और और फ्रिंजों के शमूं क्या कहलाते हैं, वेतिकरन वेतिकरन व्यतिकरन पतिरूप व्यतिकरन पतिरूप व्यतिकरन पतिरूप कहे तो interference pattern पतिरूप कहलाते हैं interference pattern कहलाते हैं ओके नौ प्रावलम अचो देखेगा यह उसने क्या किया देखे क्या किया बच्चो एक प्रकास की शुरूप लिया मतलब मान लिजे प्रकास आ रही है यहां से ठीक है यह किसी एकी शुरूप से आ रही है आ रही है ऑके बच्चो एक उन्होंने क्या किया यहां एक परदा लिया ठीक है जहांपर क्या किया उसने ge दो बनाई दो जो है बिंदूर प्रकास के सुरूद बनाई और एक अगला परदा या ठीक है बचोओ यह परदा जी एभंगी डैस लिया ठीक है या हमारा Capital तो अडिया हमारा के एभंग के डैस लिया ठीक है बच्चों देखिए ऐसे लिए यह यहां से बच्चों हैं और मानलीजये क्या होता कि अगर प्रकास की किरन प्रकृती होती तो प्रकास की किरन यहां से निकले के मश्युक्राइब सीधे चले जाते हैं यह क्या है बच्चों हमाठे यह प्रकास के सुरूत है कौन सुरूत है एस नामकार यह कौन है बच्चुं स1 एंड स2 नो प्राबलम यह बच्चों को लोग ऑग कह देते हैं ठीक है ओके देखिए क्या है कि बचों अगर प्रकास की किरन होती तो यह सीधे चले जाती है ना जाती या नहीं जाती मतलब इन दो छुद्रों से पहार नहीं निकल पाती और नहीं निकल पाती तो हमारे वैतिकरन की घटना नहीं हो पाती है ना बच्चों क्यों की प्रकास क्या होती है तरंग होती है यह प्रकास की किर्णे है किर्णों के आपको पता है लंगवत क्या चलती है चलती है यह लंगवत क्या चलती है बच्चों तरंग आगर जब किसी तरंग आगर को आपतित कि जाते हैं एकल शुरूत पर तो यह कैसे होते बैच्चों ऐसे ऐसे आगे बढ़ते हैं इसे देख़ों कि यह देखा था इस देखा था था है वाव्ला कि प्रकार की प्रकास क्यों क्यों कि इन दिशाओं में फैल जाएंगी बोलो जाएगा प्रकास की इस एकाव स्रोथ से उसको इस Пतले से बिंदुवत रोथ से बागा निकाला गया यहां माल यहां पर कोई एक प्रकास रोती ले लिया गया, यह आगे बढ़ी, बच्चों अब क्या हुआ, यह जो है, इन इन सरोतों से, जो S1 और S2 है, जिनके बीच की जो दूरी है, वो क्या है, small d है, इन दो, इन दो बिंदवत सरोतों के बीच, और बच्चों, इन दो परदों के बीच, जो है, वो इसमें से कोई किरन आएगा और यहां से गुजरेगा, यह यहां से जब गुजरेगा, आपको पता है, यह है हमारे पास क्या, तरंग आग्र, यह तरंग आग्र, जब इन दो चुतरों से गुजरेगा तो पता है, यह कैसे बनाएगे, यह आगे ऐसे बढ़ेंगे, ठीक है, आगी बढ़ेंगे देख लो बनाया है अब बढ़ने के बाद देख लो इसे और आगे पराया जाए गर और आगे बढ़ाया जाए इसको एसे आगे बढ़ाया जाए थे थिक है देख लो गर इसको यह से आगे बढ़ाया जाए इसको अगर यहां से बढ़ाया जाए ठीक है यहां से देखो इसको अगर और इधर बढ़ाया जाए इसको इधर बढ़ाया जाए इसको इधर बढ़ाया जाए इसको इधर बढ़ाया जाए इसको इधर बढ़ाया जाए यह द वैति करन कर रहे हैं वैसा देख लो रहे हैं इबहुत हुं स्ब्सक्राइब कर रहे हैं वैति करन हैं कर यह देखो चांब रहे हैं थिए वह देखो ये वेतिकरन कर रहे हैं ठीक है ये क्या कर रहे हो सर्जी सर्जी ये क्या कर रहे हो सर्जी बतातो दो क्या कर रहे हो अपने आप से किये जा रहे हो बताता हूं बच्चों क्या कर रहे हो देखो ये देखो भाई भाई साब देवो आखो पता है ना बच्चों क्या होगा कि जब यहां से परकास की तरंगे निकलेगी तो क्या होगा परकास की तरंगे कैसे चलती है वैक है जो यहां से आखो अजह समय menदो कही क्या बनेगा कही बनेगा स्रेंगž कर दर कही बनेगा गर्त सैंगो बोलते हैं क्रेस्ट रखे रहरा इसे बोलता है ट्रफ ओके यह देखो तो क्या होगा कि कहीं कहीं तो प्रकास की उपर कला वाली तरंग मिलेंगी कभी नीचे वाली उपर वाली नीचे वाली तरंग आग्र उपर वाली नीचे वाली उपर नीचे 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 है ऐसे तरंगे आगे चलेगी बोलो हाया ना चलेंगी येस बोलो चलेंगी या नहीं चलेंगी चलेंगी तो बच्चों क्या होगा प्रकास की तरंगे इस तरीके से तरंग आगर जो इस तरीके से चलेंगी ये क्या है ये बच्चों यंग्स प्रयोग द्वारा वैतिकरन प्रति यह बंती नजर आई, क्या बंती नजर आई, पत्या, कैसे पत्या नजर आई, वो देखो, इस तरीके से, इस तरीके, इस तरीके ठीक है बच्चों ये क्या है ये है ये है पट्टिया ये ब्राइट वाली पट्टिया ये ब्राइट ये ब्राइट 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 और ब्राइट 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 और ब्राइट बीच वाली कौन सी है डार्क ये तो सफेर वाली है वो डार्क ये डार् मतलब बच्चो इस परदे पर वेतिकरन होगा, इस परदे पर वेतिकरन होता हुआ कौँ सो नजर आएगा, कभी विनासी, कभी संपोसी, संपोसी कभ होता है? संपोसी कब होता है जब उचा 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 वाला और नीचे नीचे वाला मिलता है विनासी कब होता है जब उपर वाली तरंगे नीचे नीचे वाली तरंगों से मिलती है बोलो उपर वाली नीचे वाली जब दोनों उपर वाली और दोनों नीचे वाली बनती है तो संपोसी वेती करन दोनों नीचे वाली मिल करके और भी परिनामी तरंका निमान करेगा दोनों उपर वाली परिनामी का दिखाओं कैसे देखो देखो मैं दिखाता हूँ दिखाके फिर मैं मिटा दूँ बादेखो पैसाब अगर एक तरंगे इधर और दूसरी तरंगे भी ऐसे ही चले तो परिनामी कैसे मिलता है ऐसे ऐसे मिलता है बोलो यह है परिनामी यह है वाई नेट यह कौन सा है वाई वन और ये कौन सा है ये है y2 बुलो लेकिन जब मालो ये ऐसे हैं और दूसी तरंगे ऐसे हैं तो ये उपर वाला ये नीचे वाले को कैंसील ये उपर वाला ये नीचे वाले को कैंसील बुलो है न तो dot dot से मैंने किसको दिखाया है dot से दिखा है मैंने गर्थ को नीचे वाले को गर्थ बोलते हैं और उपर वाले को string string गर्थ तो जब string string वाला मिलेगा और गर्थ गर्थ वाला मिलेगा तो क्या होगा बोलो string string वाला मिलेगा और गर्थ गर्थ वाला तो संपोसी वहती करन वहाँ पे ब्राइट मिलेंगी देख लो ये डॉट वाला ये डॉट वाला और ये डॉट वाला मिल रहा है मिल रहा है तो मैं इसको काले से दिखा रहा हूँ देखो ये डॉट वाला है और ये भी डॉट वाला यहां मिल रहा है ये काला वाला है ना देखो यह डॉट वाला यहां पर काला है यह दुखो यह भाइस झाल है और जो ब्लु वाला है देखो जो ब्लु वाला है है यह बुलु वाला थीक है बच्छो गहेँ यह जहां जहां मैं काला कर रहा हूँ न वहां बनेगा संपोसी ये काला ठीक है ये काला ये काला ठीक है ये काला ठीक है ये काला ओके जितने को मैंने काले किये हैं वो क्या बनेंगे वो बनेंगे संपोसी और मैं लाल कर रहा हूँ ठीक है देख लो ये बनेंगे विनासी बाई साहाब ये बनेंगे विनासी, ठीक है, ये बनेंगे विनासी, क्यों, क्यों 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 क देखो ये विच्छिन वाला ये और विच्छिन वाला अच्छा डॉट है ना ये है विच्छिन और ये है और विच्छिन जो बच्चों लगातार रेखा से दिखाएगे उसको उनों गोलते हैं और विच्छिन और विच्छिन ठीक है और जो डॉट से दिखाएगे बच्चो तो उसको मोलो गोलते हैं विच्छिन, विच्छिन का मतलब दॉटेड और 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 विच्छिन का मतलब कांटीनौस कांटीनूस ले लिए बच्चों यह इसने परयोग किया परयोग करके क्या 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 क्योंकि आप दो अलग अलब सुरोट से नहीं बन सकते थे प्रकास की वेक्टी करन इसलिए एक ही सुरोट बनाने की कोशिश किया बाय साब यहां से निकलने वाली सुरोट के अगर कोई भी कलाम पढ़िवर्टन आएगा तो इस पर और इस पर पहुचने वाले ठीक है सुरोट पर भी जो तरंग पहुच रही है जो प्रकास पहुच रही है उनके भी उतने ही कलाम के पीच में अंतर आएगा और इस तरह से दो सुरोटों के तरंगों के कलांतर में निश्चित अंतर बना रहेगा ठीक है निश्चित अंतर बना रहेगा क्योंकि अगर इस सुरोट पर कोई भी कलाम में अंतर आएगा तो वही प्रकास यहां भी पहुच रही है इसलिए इन दोनों सुरोटों पर जो तरंग आगड है उनकी कलांतर क्या रहेंगे समान इनसे उत्पन होने वाली जो तरंग है इनसे बाली आवो ठॉलों इन दोनों तरंगों की बीच में कलां क्या रहेंगे कलांतर क्या रहेंगे इसलिए दुनों क्या है यह क्लांशंबंद सुरोग कैसे हैMax आथ सम्भंद स्रोग सुरोगि टिक है प्र अपर्श कमीला आएवव काले-पठ्यों का जिर्मान होते है देख व जब यहां पर वेथी क्रेंगे जहां जहां संपोसी होगा वहां पर वहां पर ब्राइट पटियां बनीगी चम khira पटियां और जहांज़ां पर बचों ये विछ्षिन और और विछ्षिन लाइन मिली है ना, वाँ पर क्या बनागा दार्क वाला यह बीच वाले जो भाग है उसको मैंने डार्क कहा है और जितने भी मैंने ब्लू से दिखाया उसको मैंने क्या कहा है उसको मैंने ब्राइट फ्रिंज कहा है तो इस पर्दे पर बच्चो क्या होगा कहीं पर डार्क मिलेगा डार्क यहां डार्क यहां डार्क यह महई हो जो यह सेंटर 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 बैसेंटर बच्छों क्या बिला ब्राइट फिरींज ही मिन जैसी मिल रीच जैसे यह है ना यह यह कैसे मिले जो बुलूस दिखाया मैंने वो कैसे पटिया है वो पटिया मिली मुझे क्या मिली कैसी पटिया मिली वो बच्चो पटिया मिली मुझे ब्राइट वाला और बीच में डार्क वाला समझे तो जब यह दो तरंगे मिलती है तो कहीं विनासी विनासी विनासी पत्या मिलेगी, तुसे डार्क बोलेगे, जहाँ पर संपोसी मिलेगा, वहाँ पर ब्राइट पत्या मिलेगी, तो बचो ये बहुत ही तगड़ा वाला घटना था, क्या पता है, कि दो परकासे मिलके भी कहीं अंधेरा बना रहा था, पहली बार ऐसी कुछ घटना होत परकास के वैतिकरण से क्या होता है, जब दो परकासे मिलती है, एक संपोसी बड़ा और एक विनासी बड़ा तो वहाँ अंधेरा हो जाता है, मतलब परकास जहां है, वहाँ पर अंधेरा भी हो सकता है, समझो, वैतिकरण के स्थिति में, देख लो, क्या यहाँ से कुछ उन्होंने वैतिक्रण की घटना दिखाना चाहा बाई ये प्रकास के तरंग के प्रग्रदी पर विश्वास रखते थे समझ गया इसलिए उन्होंने वैतिक्रण की घटना क्या परयोग करना चाहा अब प्रकास की वैतिक्रण कराने के लिए क्या होना चाहिए कला संबंद सु दो अलग अलग सुरोत कभी भी कला संबंद नहीं हो सकता लेकिन जब तक दो सुरोत नहीं बनेंगी वैतिकरण की घटना नहीं होगा बोलो एक की सुरोत से निकलने वाली तरह मांग रहे ये किस से मिलेंगी अपने आप से मिलेंगी नहीं न तो दो स्रोत चाहिए थे ताखी परकास की बेदेरिकर की घटना हो सके इसलिए मैं क्या किया एक परदा लिया उस पर एक चिदर काट दिया फिर एक सामने परदा लिया उस पर दो चिदर काट दिये और ये दोनों चिदर इससे जितना उपर है उतना ही ये नीचे है और इन दोनों प्रकास रोतों के विच्वे किती दूरी है small d दूरी है समझ गए और ये जितना उपर है उतना ही नीचे है मतलब क्या सकते है उपर वाले दूरी कितना है d वट्टा 2 और नीचे क्या है d वट्टा 2 total d, यह जितना उपर है, उतना ही नीचे है, यह दो फागों बढ़ जाएगे, d बटा 2, d बटा 2, दो बोलो, अक्का, यह देखो, यह वाला क्या होजएगा, बैसा d बटा 2, और यह नीचे भी कितना होजएगा, d बटा 2, ठीक है, तो बच्चों, इसलिए उन्होंने क्या किया? एक वर्ण का एक कोई रंग का प्रकास लिया उसे किसी एक शिदर से पाड़ कराया और उसके बाद उन्होंने एक और पड़ लिया जिसपर दो बिन्दुबस शिदर काट दी और शक्क बाद सामने चाहित एक पड़दा लिया जिस पर वो वैथीक रंग की घठना देखना चाहा बचो यहां पर अगर जो भी कलां में अंतर आएगा यहीं तरंग यहां से भी गुजर रहा है यही तरणग यहां से भी बाहर निकल रहा है इसलिए इस प्रकास में जितना खालाग आतर आएगा उतना इन दोनों तरणगों की बिज में हं और तरणग कहले की वंटार North कि कहीं कहीं अंधेरा चा गया दो प्रकास मिलने पर अंधेरा चाहेगा संपोसी वेतिक रन होगा और चम्कीना में लिए मुझे इस पर वो क्या होंगी वो हमारे पास कैसी होंगी पैसा वह ब्राइट फ्रेंज होंगी जहां पर संपोसी वहती रनोगा संपोसी कहा होगा वो मैंने बता दिया जहां विच्छिन और इसके विच्छिन मिलेंगे या फिर जहां इसके और विच्छिन और इसके और विच्छिन मिलेंगे अगर इसके विच्छिन वाला लाइन डॉटेर व नीचे यहां पहले उपर गया तरंग फिर नीचे पहले उपर फिर मीचे पहले उपर फिर मीचे है ना और जहां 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 उपर वाला उपर वाले से मिलेगा वहां पर ब्राइट जहां पर नीचे वाला इसके नीचे वाले से मिलेगा वहां पर बिनास होगा और वहां पर पट्टिया मिलेगी इस पर्दे पर अरे यार इतना अगर मैंने किसी दूसरे बच्चे को बताया होता तो समझ आ गई होती है ना चलो बाइसाब बड़ा ही खुंखा टॉपिक है खुंखा टुंखा टॉपिक है आगे बढ़ें चलिए आगे बढ़ते हैं पुड़ी कहानिया पुड़ी माजरा मैंने आपको समझा दिया चलिए एक स्लाइड मेंने आपको पुरी माजरा और पुला देखिए तो क्या क्या हुआ भाई साथ यहां से ठीक है यहां से पड़ा लिए और बच्चों क्या हुआ क्या हुआ कि बच्चों कि यहां पर कि सेंटर है और मैंने कहा था इस सेंटर पर क्या होगा इस सेंटर पर क्या होगा मिले dope यहां पर संपोसी वेतिडर पोटबान काया क्यों पर क्या था यहां पर उथा पहुआ कि नेग्प और बच्छों इसे जस्ट उपर डार्क फिर ब्राइट मिली है ना फिर डार्क फिर ब्राइट मिली फिर डार्क फिर ब्राइट मिली फिर डार्क फिर ब्राइट मिली मतलब ये करमागत रूप में मिला मुझे करमागत रूप में ठीक है करमागत करमागत रूप में मिला कि यह कर्मा गदृप में मिला एक है इस यह ब्लाइट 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 की है और उस अरक और चलिए बच्चों तो हम लोग क्या कर रहे हैं और इन के विछ नी दुरी थी वो क्या थी स्माल डी थी अगर उपर वारी दूरी ती थी नीचे बटा दो थी और बच्चों यहां से ले गई यहां तक capital D थी थी या नहीं थी पक्का थी ओके चलिए को दिक्कत नहीं चलिए इसका नाम क्या का था हमने यहां पर हमने क्या दिखाया है वैतिकरन इसके द्वारा यंग्स के द्वारा ओके नौ प्राबलम कोई दिक्कत नहीं है अब यहां पर बच्चु कर्मागत मिलती है मुझे अब हुम लोग क्या करना चाहते हैं मा लेजे कोई एक बिंदू यहां से लेते हैं यहां तर ठीक है यहां पर कुछ बिंदू P कहा रहेते हैं जीओ फी बिंदू से कितना ऊपड़ है एकस दोरी ऊपर है थीक है और कोई लिक्कत नहीं है सब्सक्राइब कर दो घ्याद करना चाहते हैं कि भैसाब कहां ब्राइड्ट फ्रिंजे मिलेगी आपको पता है आ दो तरंगे जब वेतिकरन कड़ेगा तो पहले दार्क फिर अंधेरा फिर डार्क फिर अंधेरा ठीक है यह कर्मागर्थ मैं लिख देता हूं ठीक है तॉमस यंग के S1 एवं S2 श्रोथ से निर्गत तरंग प्रस्पर वेतिकरन कर वेतिकरन कर कर्मागत रूप में कर्मागत ठीक है कर्मागत ठीक है दिप्त एवं अदिप्त पट्यों का ठीक है परदे जी जी डैस पर निर्मान करती है निर्मान करती है यह बात में पता है कर्मागत रूप में करेगा ठीक है अब बचू मुझे यह पता करना है कि भाय साहब कहां मिलेगा हमारा बड़ाइट और कहां मिलेगा डार्क ठीक है चितर से चितर से दिप्त एवं अदिप्त फ्रेंजे बनने की स्थीतियां इस थीतियां ओके निम्न होंगी निम्न होंगी क्या हो सकता है यह देखे ठीक है क्या होंगी वो देखे बच्चों अगर मैं कहूं S2P-S1P तो क्या होगा S2P-S1P यही क्या होगा यही आपका बच्चों पतांतर होगा बर्च्चों अगर मैं S2P minus S1P यह S1 S2P का whole square S1P का whole square बोलू आपसे पूछ हूँ तो आप क्या बताएंगे मुझे सरजी S1 2P का whole square S1P का whole square सरजी मुझे क्या बता देखिए बच्चो S2P बच्चो आपको पता है कि यह वाली दूरी ही क्या है capital D है बाइसाब यह वाली जो यहां से लेके यहां तक दूरी इन दो परदों के बीची दूरी क्या है capital D है है या नहीं है तो बच्चो S2P बड़ावर में क्या लिख सकता हूँ D से square plus यहां से लेके यहां तक S2P बच्चो S2P बड़ावर में क्या लिखूंगा लिखूंगा X plus D बड़ावर दो दिख सकता हूँ यहां P से लेके इस इनों तक की दूरी कितनी होगी X plus D बड़ावर होगा तो S2P बड़ावर क्या आजाएगा बाइसाब यह करन बड़ावर क्या होगा बाइसाब देखो बाइसाब क्या होगा D square plus X बड़ावर का X plus D बड़ावर का whole square ठीक है होगा बाइसाब देखे होगा या नहीं होगा होगा माइनस S1P क्या होगा S1P यह करन बड़ावर क्या होगा आधार का square plus D square बचो यह वाली दूरी कितनी है तो इस X में से अगर यह दूरी घटा दी जाए तो बचेगा न यहां से लेके यहां तक ही दूरी गोलो X में से X में से अगर यह दूरी घटा दी जाए तो बचेगा न इस स्लीट से ऊपर क्यों चाही सामने लंग क्यों चाही तो यह कितना है D बटा दो तो मैं क्या लिख सकता हूँ लिख सकता हूँ यहां से लेके यहां अधार का square अधार क्या है capital D ठीक है पलस क्या आजाएगा X माइनस small D बटा दो का whole square आएगा आएगा है नहीं आएगा आएगा बराबर बचों यहां D square माइनस D square cancel हो जाएगे बोलो येस अब इसका square करो क्या हो जागा X square पलस D बटा 2 का square क्या हो जागा D square पलस 4 पलस क्या हो जागा 2AB 2X गुना में D बटा 2 होगा होगा या नहीं होगा अब इसका square करो माइनस लगाओ अंदर square करो X का square X square माइनस B का square पलस D square बटा में 4 और माइनस 2AB तो 2X और D बटा 2 होगा येस वाईस आप माइनस गुना कीजे माइनस X square आपस में क्या हो जाएंगे cancel X square पलस D square बटा में 4 पलस 2 से 2 cancel तो क्या में लिखू X और गुना में D गुलिए लिख सक्ता हूँ फिर माइनस X square फिर माइनस अनव माइनस D square बटा में 4 माइनस माइनस पलस दोस्त दो cancel क्या दाएगा X D होगा Yes बच्चो अगर मैं इस X square को X square से cancel कर दू इस D square बटा में 4 को माइनस D square बटा में 4 cancel कर दू X D पलस X D कितना आएगा 2 X D के बढ़बर होगा गोलिए इस इस माइ सकेंड समिक्रन गोलिए हाँ याना और ये बच्चो S2 square मैंस S1 P का whole square का फेल लिए समझ गये पका screenshot लीजे मैं आगे बढ़ू और इसे मिटा हूँ screenshot लेजे लेजे चलिए मुझे उमीड है जो मैं समझाना चाला हूँ समझ रहूंगे नहीं समझ रहूंगे तो आप मुझे कमेंट कर सकते हूँ मिटा दिया जाए चलिए जल्दी से मुझे बताएं बच्चो क्या कि जो हमारे पास जो हमारे पास S2P का होले स्क्वेर माइनस S1P का होले स्क्वेर आया किता है 2XD आया है बच्चो इसको क्या लिखा जा सकता है S1P S2P माइनस S1P और गुना में S2P पलस S1P होगा अगर बच्चो मैं इस वाले बात को इस वाले बात को अगर मैं ऐसी लिखू तो वैसे इसको क्या मानेंगे A का हो स्क्वेर इसको क्या मानेंगे B का है स्क्वेर तो A स्क्वेर माइनस B स्क्वेर क्या होगा A माइनस B गुना में A पलस B होगा पता है मुझे अगर इतनी मैंस नहीं आती है तो घर जाहिए S2P minus S1P बड़ावर में क्या हो जाएगा 2XD और बताओं क्या हो जाएगा S2P plus S1P होगा बच्चों जो S2P है लगबग assume कर सकते हैं S1P के बड़ावर है ऐसा assume कर सकते है बच्चों जो S2P है वो लगबग S1P के बड़ावर है ऐसा कह सकते हैं क्योंकि यह जो बच्चों दूरी है यहाँ आपको पता रहे ठीक है क्या कि यंग्स अनुसार ठीक है यंग अनुसार यंग अनुसार क्या कि S1 एवं S2 स्रोत अती निकट होने चाहिए अती निकट होना चाहिए अती निकट होना चाहिए ठीक है निकट होने चाहिए भाई साब इसलिए S2P कहा आज़ता है S1P के बड़ावर है ठीक है पक्का और ये भी कहा जा सकता है कि बच्चों जो S2P है जो S1P है वह S2P और S1P लगभग बड़ावर होंगे किसके capital T दूरी के ऐसा भी हम लोग क्या कर सकते है कहा जा सकता है यहां से ठीक है क्योंकि बच्चों यहां से जादा उपर की दूरी नहीं है यहां X भी क्या है बहुत ही छोटी दूरी है X is also smaller smaller value X भी ज़ता बड़ी दूरी नहीं है बच्चों यह लगवग छोटी लगवग capital T के दूरी के बड़ावर होगा होगा तो बच्चों क्या यहां से ऐसे लिखी जा सकती है कि S2P किसके बड़ावर D के बड़ावर S1P D के बड़ावर तो क्या लिख सकते है 2 capital T लिखा जा सकता है हाँ छोटी मोटी तो रूटी होगी छोटी मोटी तो बहुत परिवर्तन तो है लेकिन इतनी बड़ी परिवर्तन नहीं है ऐसा हमारी anxiety गयता है और यहाँ बात हम लोग समझ भी सकते है ठीक है चलिए नौ प्राबलम पक्का चलिए ठीक है बच्चो अके अब बच्चो यहाँ से S2P माइनस S1P का वैल्यू यह आ गया और यह क्या हमारे पास पथांतर यह क्या पैसा पथांतर है मारे पास यह है पथांतर डेल्टा एक्स है डेल्टा एक्स रावर क्या आ गया 2XD अपॉन में 2 2 से 2 क्यांसी कितना आ गया पैसा 2 स्वरी X, D और बच्चो अगया पक्का यह समेका नमर कितना हो गया 3 हो गया नो प्राबलम मिटा दिका इसे मिटा दिया जाए मिटा दिया बच्चो अगया विशेश स्थीद्यां विशेश स्थीद्यां क्या है कि P बिंदू दिप्त पट्टियां पट्टियां हो तब अगर दिप्त पट्टियां है कैसी पट्टियां है दिप्त पट्टियां हो अना दिप्त पट्टियां हो तब अथांतर अथांतर एन लेंडा के क्रम का हो सकता है क्रम का हो सकता है बोलीए है हाया न पका न कितना लिए न रेंदा एक्स डि और बट्रम का एक्स कौन से वाले का nut Sprintback PRM के यहां से एक्सजन ग्रावर क्या आदेगा अधर दाईगा तो 你द्र दब क्या होते है N अड़ में 2 X n D बठा में capital D फैक सा original एक्स aware क्या आदेगा XMROAD में आजाएगा N Lambda capital D divided by small d आएगा पक्का बोलो पक्का यहाँ पर N क्या है यहाँ N यहाँ N क्या है N अब बचो 0 plus minus 1 plus minus 2 plus minus 3 ठीक है यह values है आपके No problem पक्का बिटा दिये जाएँ लेली आओगा आपने स्क्रिंसोर्ट लेली जे फटाफट लेली आपने स्क्रिंसोर्ट मिटा दू मैं से बिटा दिये जाएँ शरू आओ आते हैं अब यह तो भात थी किस पर यह बात थी पहला ठीक है दूसरी मिंदू क्या है यह है अदिप्त पट्यां पट्यां उने पर उने पर विनासी वेटिकरन विनासी वेटिकरन विनासी वेटिकरन होगा होगा और इस स्थिती में इस स्थिती में पथांतर कितना होगा भाइसा 2N पलस 1 गुना में लेम्डा बटा 2 होगा रग दिजी एक कंडिशन अथांतर की जगा 2N पलस 1 लेम्डा बटा 2 बड़ावर में क्या हो जाएगा बड़ावर में हो जाएगा XND XN small d बड़ा में capital D यहां से आजाएगे XN बड़ावर में क्या जाएगे 2N पलस 1 लेम्डा बटा 2 ठीक है divided by multiply by capital D divided by small d होगे XN बड़ावर में यह आजाएगा No problem पका No problem बोलो यह समय का नमर कितना 4 हुए थे 5 लिटो यह समय का नमर 6 लिख सकते हैं आप लिख लिजे मिटा दिजाएगे से शली मिटाते हैं अब अच्छों क्या लिख सकते हैं इसको बच्छों हम लोग बीटास दिखाएंगे किसको दो कर्मागर्द दिप्त या अदिप्त पट्टियों के बीच की दूरी देखिए बच्छों यह क्या है ब्राइट और यह है ब्राइट इन्हीं दोनों के बीच में जो दूरी है ना उसको लोग केंगे बीटा इसको अदिप्त पट्टियों के मध्य की दूरी इसको बच्छों फ्रिंज चौराई कहते हैं थीक है बीटा को फ्रिंज चौराई कहते हैं और प्रिंज चौराई कहते हैं ओके हां अदिपते हम अधिप्त फ्रिंजों की चौराई चाहिक हता से ओके इसको इंग्लिष में फ्रिंज विड्ट कहते यह कितना होगा बच्छों यहां होगा xn gef को इस एन्हों होगा है होगा है नहीं होगा xn plus 1 minus xn कितना होगा पहले वाले का कितना है था दूसरे नोमर वाले का कितना होगा कितना होगा 2n 2 lambda 2 lambda capital d divided by small d minus यही तो होगा चेक करो पीछे चेक करो तो यह किसको लिख रहो हो है यह लिख रहा हूँ मैं ब्राइट फ्रिंजोंकि ठीक है पहले बाले क्या हुआ होगा लेंडा क्ये के लिए अगर मैं दार्ट के लिखू तो बच्चों दूसरे नुमर में क्या है का देगा दो दुनी चार चार एक पांच पांच Nilड़ पांच लेम्डा ठीक है बटा में दो गुना में capital D और नीचा में small d होगा पका माइनस और एक रखने पर 2 एक 3 टील त्री लेम्डा बटा में capital D small में 2 small d बताए कितना आएगा पांच में से 3 गया तो 2 2 लेम्डा capital D बच्चों फ्रिंज विर्स जो है वह किसके लिए डार्क के लिए और ब्राइट के लिए क्या आते हैं यह देखिए इसमी का नमबर साथ यह समी का नमबर आठ देख लीजे बाइट की खाया नहीं था और यह किसके थी डार्क की तो डार्क और ब्राइट की कंडिसन जो लाया है उसी में से आप भैल डाके धिख लीजे पैड दूसरे मैं से पहले जिंग धी दूरी की चौडाइट निकालए थ पहला जो बशाओ्रा बन रहा है और दूसरां, बन रहा है। उनके भीच्व च्वड़ाही क्या खाला दे जा रहा है। कि इसका भी स्क्राइब लीजिए ले लिए आफ पका वाइसाब कितना लगातार तगरा कलासे चल रहे हैं तुमको बस आराम चाहिए अपिनी बड़ी सीने बस आइसे थोड़ी से खतम होती है आराम से खतम होती तो भाइसाब सब खतम करते हैं कि सब गया है इस बकणियां सब बैठके पढ़ रही हैं कि साइब तुम बात कर रहे हो देखो देखो बाइसाब क्या गढ़े हैं हम आपसे क्या कह रहे हैं वो देखो तो आपको बच्चों जिफ्ट फ्रिण्ज और अधिफ्ट फ्रिंजों की चौड़्ाइगी ग्यान हो गई भक कंच्ड बच्चों बंढ भांग में तुमंहीं पता है तुमको यहां का फ्रिंज कैसी बनेगीा काbad go तक उर्जा कभित्रण कैसे तुमको अमने दिखाए थे तुमको दिखाए थे ना कुछ बनेगा को decentralized कॉछtt वाइस आप सेंटर पर कितना होगा फूर आइनोट बोलो हाया ना होगा यह नहीं होगा देखो वाइस आप डार्क ब्राइट डार्क मैं इसको मैं इसको और यह अच्छे से बना सकती है देखें कैसे है देखें मैं दिखाता हूं मैं देखाता हूं ऐसा इसे और अच्छे से बनाई जा सकती है देखें कैसे देखें यहां ब्राइट डार्क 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 ब्रा डार्क, ब्राइट, डार्क, ब्राइट, समझ गया है, यह देखो, आईसा इस इस विंदू पर कितना होगा, फोर आई नोट, और इस इस विंदू पर कितना होगा, जीरो, इंटेंसिटी कितनी होगी, जीरो, इस विंदू पर इंटेंसिटी कितनी होगी, इस विंदू पर, फ प्लस आइटू प्लस तू रूट अंडर आइवन रूट अंडर आइटू और गुणा में कॉस्ट फाई हूता है क्या अगर बच्चू एक तीव्र्था यह क्या तीव्र्था इंटेंसिटि है एवा अगर आइटूश्च बढ़ावर हो किसके आइनोट के तो क्या हो यदि हो तब क्या कहींगे आए बड़ाबर आइवन का वैल्यू आइनोट के बड़ाबर आइवन आइटू का वैल्यू आइनोट के बड़ाबर तू गुना में रूट अंडर आइवन का मतलब आइवन ऑड़ाइब लूट अडाइटू का मतलब इनोट और गुना में कॉस्पाई होगा बड़ा साब आइवन क्या बचे पर आइगा बचेका बचे लिए घ्क पत्व वन प्लस कोज स्कॉस फाइर फाइल बट्टा 2 यह फामुला होता है देखो 1 प्लस कॉस पाइल का फामुला होता है कितना तू कॉस स्क्वाइर फाइब बट्टा टू यह मैंस वाले को पता है अगर आपको नहीं पता है तो आप इसे याद रख लीज़े ठीक है बच्वो टू आयगी है ओंट इधर ले हो टूराा अपया पर इसे एका ऱसर्व के अलब पता है ताव मीना इनितेंसिटी है वहाइब यह यह आजागा जब मुझे कलांतर नहीं पता यह कौन स्विकल रभाज़ा तो यह नहीं पता तब हमारा इंटेंसिटी हो जाएगा नो प्राबलम आपको मैंने यह दिखा दिये उर्जा वित्रण किस तरीके से हो रहा है चलिक अब मिटाने जाए से आपने पका विदा दूँ चलिए विदा देता हूं कर दो देखिए बच्व यह कॉर्पर बतार हूं मैं आपको कोनी यह फ्रेंज कोनी है फ्रेंज कोनी फ्रेंज चौड़ाई कोनी है फ्रेंज चौड़ाई थीक है को निए का मतल़ भचू इस विंदू पर इस विंदू से दो डार्क फ्रिंजों के बीच की दूरी दो डार्क फ्रिंजों के इस विंदू से बनाए गए कौन क्या कहलाते हैं यही हमारा क्या कहलाता बच्चु यही हमारा क्या आता है ठीक है कौन यह फ्रिंज चौड़ाई इसको किसे दिखाएंगे थीटा से, थीटा बड़ावर क्या हो जाएगा, दिस बटा में दिस, दिस कितना है, डार्क से लेकर डार्क तक, पहला डार्क से अगले डार्क के बीच की चुराई किसको क्या कहते है, बीचा, कहते हैं क्या, और बटा में, बटा में क्या हो जाएगा, दिस दूरी, दिस दू आप यहां से क्या किये थे एंगर अगर थीटा है यह आपका चाप है एस है और यह त्रीजिया आज है यह सेंटर है तो आप यहां से क्या किये थे अगर कौन आपका छोटा हो एंगली जा स्मॉल एंगली जा स्मॉल है ना अगर आपके कौन छोटे हो तो क्या लिए सकते थे थीटा बडाबर क्या लिए थे को लिए विस थापन बडाबर चाप और बटा में 3 जिया एस और बटा में आर लिखे थे पता है क्या आपको अगर यह कौन ठीटा छोटा है तो ठीटा क्या होता है अगर सामने वाला दूरी और बटा में कैटल डी होगा बच्चों यहां से यहां से ठीटा बडाबर बीटा बोलो चाहो डार को चाहे ब्राइट हो उसकी लिए रेखि बंध्य चौराइए होती थी लंडा गुना में क्या लाइन होती थी हमारे पास जो चुसक्त चराहे हमारे बता अ वसक्तों संस्क्रा बीटा ग्रवार क्या प्राप्ते होता मुझे को ब्ला कुक्या प्रापते खिरना रेखिरति इस fact अन्यां द श्मावड क्रौधा में कि ब्राबर्वादा तो ड्री और बड़ाए समॉल दी यह उंगे वैसा बीताब्राब्र दाईगा लेंडा गुना में capital D, बटा में small D है ना और बटा में क्या capital D, capital D से capital D cancel क्या दाएगा, लेंडा को ना में small D, किसके बड़ाबर, कौन ये fringe चौड़ाई बड़ाबर, ठीक है, ये लिज़े, ये कौन ये fringe width है, fringe की चौड़ाई है, ओके, चलिए, तो बच्चों, screenshot ले लिज़े, पका, तो आपके यंक्स का प्रियोग यही पर खताम होता है, ठीक है, यंक्स के लिए जो हमारे पास, है ना, एरिवेशन से हैं, जो figure से हमारी यही खतम होती है, ठीक है, अब बच्चों, लांस में आपको एक figure दिखा सकता हूँ, क्या, देखिए, अगर आपके पास, अगर आपके पास, इस पर कोई सुरोत S है, अगर आपके पास, यहाँ कोई सुरोत, बीड से उपर S1 है, यहाँ पर आपके पास S2 है, ठीक है, यहाँ पर कोई परदा है, तो इस परदे पर आपको क्या पराप्त होगा, यहाँ से कोई प्रकास लिख लेंगी, मद्धिभाग से होती भी इनके मद्धिभाग में, यहाँ क्या होगी वाइसा, यहाँ आपको Dark मि मिलेंगी यहां bright यहां bright यहां bright डाट से म्होंड दिखाया है Central पर Bright मिलता है यहे है यह है यंग्स द्वारा व्यति करन परती रूप व्यति करन परती रूप ठीक है इसी figure के साथ हम आपसे विदा लेते हैं, ठीक है, ले लीजिए, फटाप फटाप इसक्रिंस ओट ले लीजिए इसका, ठीक है, तो हम आपसे विदा लेते हैं बच्चों, अगली बार हम लोग फिल मिलते हैं नेक्स वीडियो में, पढ़ाय करते रही है, खुश रही है, हस्ते मुस्कुराते रहिए अपना ख्याल रखिए अपनों का ख्याल रखिए परिवार वालों का ख्याल रखिए महाता पिता का आधर कीजिए और परहाई करते रहिए अब इपार मिलते हैं तिल देन बाबाई गुड नाइट and thank you to watch my this video and see you soon bye-bye thank you bye-bye